Hello friends, welcome back to our channel JobEasy. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक नई जॉब वैकेंसी के बारे में, जो है broadcast engineering consultants India limited की तरफ से operation theatre assistant की पोस्ट के लिए। तो दोस्तों, इसके अंतर्गत वैकेंसीज कितनी हैं, सैलरी क्या रहेगी, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन उन्होंने क्या मांगी है, selection procedure, apply कैसे करना है, तो दोस्तों हम सब पॉइंट्स पे ब्रीफली डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, जिससे आपको आने वाले जॉब के अपडेट्स हमारे इस चैनल से मिलते रहें। तो आइए दोस्तों चलते हैं इसके नोटिफिकेशन पे। तो ये है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। दोस्तों इसमें एक बात, इसमें जो आपकी जॉब है वो इसके अंतर्गत आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये जॉब आपकी रहेगी। क्लियर दोस्तों? तो ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये जॉब रहेगी आपकी, तो ये परमानेंट नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं इसमें दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताई कि operation theatre assistant की पोस्ट के लिए जॉब वैकेंसी है, तो इसके लिए आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन उन्होंने मांगी है बीएससी या ट्वेल्थ आपकी साइंस से कंप्लीट होनी चाहिए। या तो आपने बीएससी क्लियर करा हो, या तो आपके पास बीएससी की डिग्री हो, या ट्वेल्थ विद साइंस स्ट्रीम के साथ आपकी होनी चाहिए। और इसके साथ ही आपके पास फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस इन एरियाज़ में होना चाहिए, या तो ओटी या आईसीयू या सीएसएसडी या मैनिफोल्ड रूम में आपके पास काम करने का दोस्तों एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो इस जॉब में उन कैंडिडेट्स को प्रेफरेंस दी जाएगी जिन्होंने सर्टिफिकेट या डिप्लोमा कोर्स किया है ओटी टेक्निक्स में, रिकॉग्नाइज्ड हॉस्पिटल या इंस्टीट्यूशन से, जिनके पास सर्टिफिकेट या डिप्लोमा है ओटी टेक्निक्स में। और दूसरा इन्होंने कहा है कि वर्क एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट को कंसिडर किया जाएगा। क्लियर दोस्तों आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन? और इसके अंतर्गत जो कुल वैकेंसीज हैं वो ट्वेंटी सिक्स हैं, और इसमें जो आपकी सैलरी रहेगी वो ट्वेंटी थाउजेंड तक आपकी सैलरी इसमें रहेगी। अब हम बात कर लेते हैं इसमें selection procedure की। तो दोस्तों इसमें आपका एक तो टेस्ट होगा। क्या पूछा जाएगा इस टेस्ट में? आपने अपने जॉब के दौरान जो भी नॉलेज गेन करी है उससे रिलेटेड दोस्तों आपसे सिर्फ क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। तो उसका टेस्ट कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होगा, सिर्फ आपकी जो एजुकेशन आपने अभी तक जो हासिल की है और जो आपका अभी तक एक्सपीरियंस रहा है, जो आप में, जो आपने जॉब में जो एक्सपीरियंस किया है उससे रिलेटेड आपका नॉलेज टेस्ट होगा। फिर उसके बाद आपका एक इंटरव्यू लिया जाएगा, देन आपका सिलेक्शन कंप्लीट होगा।
तो दोस्तों, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा इनकी वेबसाइट पे जाके करियर सेक्शन में। और अप्लाई करने की लास्ट डेट जो है वो 12 फरवरी 2022 तक दोस्तों आप अप्लाई इसमें कर सकते हैं। अगर आप, अगर आपने ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम से किया है, अगर बीएससी आपका कंप्लीट है विथ फाइव इयर्स एक्सपीरियंस के साथ इन फॉलोइंग एरियाज़ में, तो आप इस जॉब के लिए बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। तो आपको उनकी वेबसाइट पे जाके अप्लाई करना होगा और आपका ये रजिस्ट्रेशन, उन्होंने पूरी प्रोसेस दी है कि आपका सेवन स्टेप में रजिस्ट्रेशन आपको करना होगा। अब हम आ जाते हैं इसकी एप्लीकेशन फ़ीस। तो दोस्तों, इसमें जनरल कैंडिडेट्स के लिए एप्लीकेशन फ़ीस इसमें लग रही है seven fifty rupees and OBC के लिए भी सेवन फिफ्टी रुपीज़ है, S C S T candidates के लिए इसमें फोर फिफ्टी रुपीज़ है, वुमेन कैंडिडेट्स के लिए seven hundred fifty rupees and E W S P H candidates के लिए इसमें जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो four hundred fifty rupees application fees लग रही है। अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उनकी वेबसाइट पे जाके आपको अप्लाई करना होगा दोस्तों। तो दोस्तों, ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने अपना ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम से पास किया है या जो बीएससी डिग्री होल्डर हैं, उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों broadcast engineering consultants India limited की तरफ से operation theatre assistant का नोटिफिकेशन। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट्स हैं तो आप ज़रूर मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछिए। और अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आए तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जिससे आपको आने वाले दोस्तों जॉब के अपडेट्स हमारे चैनल से मिलते रहेंगे। Thank you.